हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए मोहित पुनेठा आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। आज का जो टॉपिक है हमारा सेक्शन 43 बी एच, उसको आज हम इतनी जो है शॉर्ट फॉर्म में इतना डिटेल में कवर करेंगे कि उसके बाद कभी भी इस सेक्शन के रिगार्डिंग कोई डाउट नहीं रह जाएगा। तो इसको समझने के लिए इसके हम एग्जाम्पल्स, क्या बैकएंड था, किस तरीके से चलना है, वो सारी की सारी जो है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो जो है लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि एक एक चीज बहुत ज्यादा जरूरी है। हमने इसको समराइज करने की कोशिश करी है कि 10 शॉर्ट फॉर्म में हम बेस्ट टू बेस्ट जो है उस पर हम डिलीवर कर सकें। तो इसको हम लेके चलते हैं, विदाउट वेस्टिंग टाइम हम मूव करते हैं स्क्रीन पे और आइए एक एक करके चीजें देखते हैं कि है क्या बेसिकली। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये अब जाके ऐसा क्या हो गया कि ये सेक्शन 43 बी एच जो है इतना ज्यादा जो है चर्चा में है। बेसिकली क्या है, देखो इनकम टैक्स एक्ट भी नाइन सिक्सटी, 1961 का एक्ट है। 1962 में जो है वन फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1962 से जो है इफेक्ट में आ चुका था। MSME एक्ट भी 2006 का एक्ट है। लेकिन एक्चुअल हुआ क्या कि ये 2023-24 में आके जो है कि सारी की सारी जो है प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हो रही है। तो इसको समझने के लिए हमें ध्यान में देना होगा कि एक्चुअल इसकी बिगनिंग क्या है, राइट। तो इसकी शुरुआत हुई फाइनेंस एक्ट 2023 से। जब फाइनेंस एक्ट 2023 में जो है सेक्शन नंबर 43 बी में जो है बदलाव करा गया, और बदलाव भी क्या है उसमें एक बेसिकली एक क्लॉज जो है एच इंसर्ट कर दिया गया, और उस क्लॉज एच के अंदर एक छोटी सी लाइन लिखी गई और जिसने पूरा का पूरा जो है तहलका मचा दिया। और, और आप सब और हम हर, हर कोई देख ही रहा है कि उसका क्या इफेक्ट है। एक छोटी सी लाइन उसमें कहा गया any sum payable, any sum payable by the SSC, ठीक है। एसएससी रजिस्टर्ड, MSME में रजिस्टर्ड हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, उसकी बात नहीं हो रहा। जिसके ऊपर इनकम टैक्स एक्ट लग रहा है वहाँ पे उसको एसएससी कह दिया। कह रहा है एनी सम पेबल मतलब जो एसएससी को पे करना था, मान लो मैं हूँ, मैं या फिर आप अपने ऊपर लेके चलिए, ज्यादा अच्छी कनेक्टिविटी होगी। आप, आप इनकम टैक्स रिटर्न की फाइल, रिटर्न फाइलिंग करेंगे, ठीक है। आपकी मान लेते हैं आप business से, से कमाते हैं, तो आप क्या हुए, एसएससी हुए, ठीक है। आपकी बात कर रहे हैं तो कह रहा है कि आपने अगर कोई सम पेबल करना है, किसको आपने अगर कोई आप पेमेंट करनी है, माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस को, किसने, माइक्रो को या फिर स्मॉल को, दो कैटेगरी में अगर आपने इनको कोई पेमेंट करनी थी, आपके आउटस्टैंडिंग था 31 मार्च 2024 को, अगर आपकी बैलेंस शीट में आउटस्टैंडिंग था माइक्रो या स्मॉल, वो जिसको पेमेंट करनी थी वो माइक्रो में था या वो स्मॉल में था कि, और उसकी जो टाइम लिमिट थी वो सेक्शन 15 में जो स्पेसिफाइड थी वो एक्सपायर्ड हो गई, तो वहाँ पे उसको बोल दिया कि भैया आपको ये खर्चा जो है ना वो एक्चुअल बेसिस पे जब आप उसको पेमेंट कर दोगे ना उस बंदे को जिसका आउटस्टैंडिंग है आपकी बैलेंस शीट के अंदर आउटस्टैंडिंग, तब आपको जो है इसकी डिडक्शन मिलेगी। इसकी डिडक्शन आपको हम देंगे ही नहीं, और ये जो अमाउंट है ना जो आउटस्टैंडिंग शो हो रहा है, ये जो है इसको हम इनकम टैक्स चार्ज कर लेंगे।
ये कहता है, छोटी सी बात कही लेकिन जो है तहलका मचा दिया। अब 43 बी एच में यहाँ पे क्या कहता है, any sum payable by the assessee to micro या माइक्रो या small beyond the time limit, जो अभी हमने बात करी, यहाँ पे कह दिया शैल बी अलाउड। कब आपको, कब आपको अलाउ करेंगे, यहाँ पे इस पैरा, ये जो ब्रैकेट है इसको हम छोड़ देते हैं, इसको हम पेंडिंग रखते हैं इसको, ताकि हम इसको बाद में लेके चलेंगे। इसमें क्या लिखा है, शैल बी अलाउड, कहता है अलाउ करेंगे, कब अलाउ करेंगे, only in the computation, computation of income referred in section 28 of that previous year, तब हम आपको उस, उस साल में अलाउ करेंगे जब आप उसको एक्चुअली पे कर दोगे, जब आप उसको उसके ड्यू को पे कर दोगे, अपनी बैलेंस शीट में आपने रखा है ना उसको, उसको पे कर दोगे उस साल में, उस फाइनेंशियल ईयर में जो है हम आपको जो है वो खर्चा अलाउ करेंगे। अब ये ब्रैकेट क्या कहता है, वो कहता है in respective of the previous year in which the liability to pay such sum was incurred by the assessee according to the method of accounting. वो कहता है भैया मैं नहीं जानता आप कौन सा अकाउंटिंग सिस्टम फॉलो कर रहे हो, आप अक्रूअल बेसिस पे चल रहे हो, आप कैश बेसिस पे चल रहे हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता। वो कहता है कि भैया मुझे फर्क नहीं पड़ता, सेक्शन थ्री बी एच जो है सीधा सीधा कहेगा पे कर दिया डिडक्शन ले लो, पे नहीं किया ऐड हो जाएगा, इतनी सी बात करता है। साथ में एक प्रोवाइजो और डाल देता है, प्रोवाइजो कहता है proviso to section 43 B not applicable to 43 B H. ऐसा क्यों डाला भैया, अगर ये प्रोवाइजो नहीं डालते ना तो दिक्कत आ जाती। ये प्रोवाइजो कहता है कि भैया आपको एक्सटेंडेड टाइम लिमिट दे देता था, ये कहता था ये आपका फाइनेंशियल ईयर है, फाइनेंशियल ईयर सपोज जो हमारा फाइनेंशियल ईयर 24-25 है, कहता था आपने यहाँ तक पेमेंट नहीं करी ना, 31 दिसंबर 2023 तक पेमेंट नहीं करी ना, कोई बात नहीं, आपकी रिटर्न की Due date तो यहाँ फॉल कर रही है ना, यहाँ पे फॉल कर रही है ना, मान लेते हैं इसको हम क्या देते हैं, इसकी जो आईटीआर की डेट है मान लेते हैं, इसकी अक्टूबर की डेट मान लेते हैं, तो इस वो कहता है ठीक है आप यहाँ तक पेमेंट कर दो ना, आप यहाँ तक पेमेंट कर दोगे तो भी हम इस साल का जो खर्चा है उसको अलाउ कर देंगे, उस साल का खर्चा हम अलाउ कर देंगे। लेकिन यहाँ पे प्रोवाइजो डाला, क्योंकि अगर ये प्रोवाइजो नहीं डालते तो ये पीरियड भी ऐड हो जाता, ये पीरियड भी ऐड हो जाता, ये गवर्नमेंट नहीं चाहती थी, वो इसी पीरियड पे स्टिक होना चाहती थी, इसलिए उन्होंने कह दिया कि भैया ना, यहाँ पे ऐसा नहीं चलेगा। It means even if amount was paid on और before due date it will be allowed as a deduction at stated in clause H. और एच में क्या लिखा है भैया, एक्चुअल बेसिस पे इस साल में पे करो, इस साल में डिडक्शन लो, जिस साल में पे करो उस साल में डिडक्शन लो। तो यहाँ पे ये बात कह दी। अब फर्दर क्या बात हुई, इसके बाद कह दिया भैया सेक्शन 15, यहाँ पे जो इन्होंने क्या लिखा था, यहाँ पे time limit specified in section 15 लिखा था। अब क्या टाइम लिमिट है ऐसी सेक्शन 15 में, तो आइए सेक्शन 15 देखते हैं। कहता है liability of the buyer, buyer कौन हुआ, जिसकी बैलेंस शीट में हम बात कर रहे हैं ना, ये बैलेंस शीट बनी होगी, यहाँ पे क्रेडिटर्स आ रहा होगा और यहाँ पे उसकी क्रेडिटर्स की बात हो रही है।
Where any supplier supply any goods, बेच दिया, ठीक है, और render any services to any buyer, ठीक है ना, सप्लायर ने बायर को बेच दिया, ठीक है, बायर के पास आ गया, buyer shall make a payment there on or before the date agreed upon by him. अब यहाँ पे बायर और सेलर ने कहा कि भैया हमारे, हम तो एग्रीड कर लेंगे, हम तो कहेंगे भैया हमारा तो, अ, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, हमारा तो छः छः महीने का जो है वो चलता है आउटस्टैंडिंग, ठीक है ना, हमारा छः छः महीने का आउटस्टैंडिंग है, हम यहाँ पे रखेंगे वन, वन एट्टी डेज का एग्रीमेंट बनाएँगे, करते रहो तुमने जो करना है। तो यहाँ पे इन्होंने कह दिया 180 डेज का हमने एग्रीमेंट जो है डिसाइड किया, and the supplier in writing agreement बनाया, ठीक है। तो उस केस में क्या कह दिया, where a supplier supply any goods render any services, चाहे सप्लाई करिए गुड्स की, चाहे कोई सर्विस दी है, बायर को सर्विस दे दी, अ, ठीक है, या फिर सप्लाई कर दिया, buyer shall make payment on और बिफोर द एग्री डेट। यहाँ पे क्या, यहाँ पे प्रोविजन के हिसाब से क्या हो गया, 120 दिन, उसने कहा 120 दिन के अंदर पेमेंट कर देना। तो यहाँ पे तो क्या हो गया, बायर और सेलर कहते, सेलर कहते कोई दिक्कत ही नहीं है, अब तो हम अपनी अंडरस्टैंडिंग पे डिसाइड कर लेंगे, करते रहे MSME एक्ट। तो MSME एक्ट कहता है यार ये तो हमारा पर्पस ही बेकार हो गया, हमने तो पर्पस बनाया था कि टाइमली जो है पेमेंट हो जाए, इसलिए यहाँ पे इन्होंने क्या करा, इन्होंने एक प्रोवाइजो डाल दिया, इन्होंने एक प्रोवाइजो डाल दिया और प्रोवाइजो में लिख दिया जो टाइम लिमिट होगा ना, provided that no case the period between the seller and the buyer in writing shall exceed 45 days. तो मैक्सिमम भैया 45 दिन तुम करते रहो एग्रीमेंट 120 दिन का, तुम्हारे चक्कर में 120 दिन तक तुम तो कह दोगे 360 दिन, तो आगे साल साल रुके रहेंगे। नहीं भैया, अगर तुम छोटा, अगर तुम, अ, अ, सही हो, तुम छोटा एग्रीमेंट बनाओ ना, 30 दिन का बनाओ, हम 30 दिन को अलाउ करेंगे, लेकिन मैक्सिमम हम 45 दिन ही अलाउ करेंगे। आप कहते हैं यार ये तो चक्कर पड़ गया, तो साला एग्रीमेंट का बसोड़ी आ गई, हम एग्रीमेंट ही नहीं बनाते। तो क्या यार नहीं एग्रीमेंट बना, नहीं बनाओगे तो और दिक्कत है। यहाँ कहता है where no agreement in this behalf, अगर एग्रीमेंट नहीं बनाते तो यहाँ पे क्या है, बिफोर द अपॉइंटेड डेट। अब ये बिफोर द भैया अपॉइंटेड डेट क्या आ गई, अपॉइंटमेंट लेनी है कहीं? नहीं जी, कोई अपॉइंटमेंट नहीं लेनी। यहाँ पे अपॉइंटमेंट डेट को बताया गया, सेक्शन 2 क्लॉज ए डिफाइन करता है अपॉइंटमेंट डेट क्या है। Appointed date means the day followed immediately after the expiry of 15 days. ठीक है, अब ये एक्सपायरी डेट कहाँ से, इसने कह दिया भैया 15 डेज। अपॉइंटेड डेट क्या होगी, 15 days after the expiry of, uh, uh, appointed date है आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ, ये हो गई appointed date after the expiry of 15 days from the date of acceptance.
और डीम्ड एक्सेप्टेंस। अब ये एक्सेप्टेंस क्या है, पहले तो अपॉइंटमेंट नहीं पता लग रहा, अपॉइंटमेंट डेट क्या थी, अब कहता है जी 15 दिन, एक्सेप्टेंस डेट थे 15 दिन। अब क्या, अब एक्सेप्टेंस डेट क्या है भैया, अब कहता है acceptance date means the date on which actual delivery of goods, जिस दिन एक्चुअल डिलीवरी ऑफ गुड्स होगी, इनवॉइस डेट की बात नहीं कर रहा, इनवॉइस देते रहो तुमने जब देना है इनवॉइस डेट, आप वहाँ से GST के हिसाब से देखो। यहाँ पे MSME कहता है जिस दिन डिलीवरी हुई है गुड्स की उस दिन, या फिर सर्विस का केस है तो रेंडरिंग ऑफ सर्विस की बात करेगा, वहाँ से 15 दिन देखना है। एग्रीमेंट तो है नहीं कोई, एग्रीमेंट तो कोई है नहीं, इनवॉइस की आप डेट जो भी है आपकी वो नहीं देखेंगे हम, हम 15 दिन कहाँ से देखेंगे, हम 15 दिन देखेंगे जिस दिन माल डिलीवर हुआ है, डिलीवरी ऑफ गुड्स से 15 दिन देखेंगे, सर्विसेज दी है 15 दिन देखेंगे रेंडरिंग ऑफ सर्विसेज के केस में। ठीक है, यहाँ पे आप कहते हैं यार ये बड़ा चक्कर है। अब बायर और सेलर का हो गया झगड़ा, बायर और सेलर का हो गया झगड़ा। आप कह रहे हैं यार क्या इनका झगड़ा, अब 15 दिन तो ऐसे ही निकल जाएँगे, झगड़ा सुनाने में 15 दिन क्या, कोर्ट में तो इतने हजारों दिन लग जाते हैं। अब भैया 15 दिन, अब कहता है where any objection is made in writing, ठीक है, अब दोनों का ऑब्जेक्शन हो गया, अब इन्होंने जो है केस वेस फाइल कर दिया। Where the objection is made in writing by the buyer regarding acceptance of goods, कह रहा मैं नहीं कर रहा, बेकार गुड्स दिया है तूने, बिल्कुल बेकार गुड्स दिए, बकवास गुड्स, उसने कहा, या फिर उसने सर्विसेज दी है जो है आपकी सर्विसेज प्रॉपर नहीं है, तो कहता है आप ये 15 दिन तो ऐसे ही निकल जाएँगे, वो तो पेमेंट बायर कहेगा यार मुझे तो पेमेंट देनी पड़ेगी, अब तो हमारा तो डिस्प्यूट चल रहा है, और वहाँ से वो पेमेंट MSME एक्ट कह रहा है 15 दिन के अंदर पेमेंट दो। तो यहाँ पे कहता है कोई बात नहीं, ठंड रखो, within 15 days from the date of delivery of goods और rendering of service, the day, the day on which such objection is removed, जिस दिन आपको, जिस दिन कलेजे में ठंडक पड़ जाए वहाँ से 15 दिन, जिस दिन आपका मैटर सॉल्व हो जाए वहाँ से 15 दिन जो है आपको मिल जाएँगे, राइट। तो हमारे अलग-अलग केस बनते हैं, एग्रीमेंट है तो वहाँ से 45 दिन, ठीक है, मैक्सिमम 45 दिन अगर एग्रीमेंट है। एग्रीमेंट नहीं है तो सिर्फ 15 दिन, तो सिर्फ 15 दिन, और वो भी कहाँ से, डेट ऑफ एक्सेप्टेंस से 15 दिन, ठीक है, डेट ऑफ एक्सेप्टेंस से 15 दिन, ठीक है, वो हमारा अपॉइंटेड डेट बन जाएगा, ठीक है ना। अब आते हैं इट मींस एग्रीमेंट 7 दिन का है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अरे वाह बहुत बढ़िया लोग हैं ये तो, बायर और सेलर बहुत अच्छे हैं, 7 दिन का एग्रीमेंट करते हैं, 7 दिन के अंदर। अरे भैया 45 दिन का, तो वो तो हमने कहा मैक्सिमम 45 दिन ही लिखा है, आप भी 45 दिन, अरे वाह बहुत अच्छा, कोई दिक्कत नहीं, 45 दिन ही मानेंगे। अब ये कहता है नहीं हम तो लंबा टाइम लेंगे, तो कितने 60 दिन का एग्रीमेंट बना दिया, तो कोई दिक्कत नहीं, तुम करते रहो, 60 का 120 कर दो, हमें कोई फर्क नहीं, हम तो 45 दिन ही मैक्सिमम मानेंगे। अगर एग्रीमेंट नहीं बनाया तो उस केस में क्या था, 15 दिन, 15 दिन from the date of day of delivery of goods या फिर रेंडरिंग ऑफ सर्विस, जो हमारा केस बनता है। अब यहाँ पे डेफिनेशन में लिखा गया कि SSC, any sum payable by the SSC to To micro, to micro और स्मॉल, टू माइक्रो और स्मॉल, यहाँ पे मीडियम वर्ड नहीं लिखा गया, तो यहाँ पे मीडियम वर्ड नहीं लिखा गया तो हमें माइक्रो और स्मॉल को समझना होगा। तो MSME एक्ट के हिसाब से माइक्रो और स्मॉल क्या है, क्योंकि यहाँ पे तो लिखा हुआ है ना माइक्रो और स्मॉल, यहाँ पे क्या लिखा, beyond the time limit specified in section 15 of MSME act. तो हमारा जो हमारा माइक्रो स्मॉल क्या कहता है, तो इन्वेस्टमेंट माइक्रो को डिफाइन किया गया। माइक्रो के लिए क्या है, इन्वेस्टमेंट, अगर किसी की investment in plant and machinery equipment में अगर 1 करोड़ तक की इन्वेस्टमेंट है तो उसको माइक्रो में रखा गया। साथ ही साथ दो चीजें, दो कंडीशन सेटिस्फाइड होनी है। ये तो अगर उसकी, जो है इन्वेस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी में 1 करोड़ तक की है, साथ ही साथ उसकी टर्नओवर अगर एक, यहाँ पे डज नॉट एक्सीड, यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे does not exceed 1 crore, does not exceed, यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ है, यहाँ पे डज नॉट एक्सीड, यहाँ पे 1 करोड़, यहाँ पे आएगा 5 करोड़, यहाँ पे आएगा 5 करोड़, ठीक है ना। तो यहाँ पे 5 करोड़ तक की जो है टर्नओवर और 1 करोड़ तक की प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट है, दोनों चीजें हैं तो जाके जो है यहाँ पे माइक्रो में है। अदरवाइज अगर स्मॉल में, आपको स्मॉल में कब तक आएगा, डज नॉट एक्सीड 10 करोड़, अगर दस, 10 करोड़ से एक्सीड नहीं कर रही और डज नॉट एक्सीड 50, यहाँ पे, यहाँ पे डज नॉट एक्सीड 50 करोड़ ये रहेगी, ठीक है। और साथ ही साथ क्या है, डज नॉट एक्सीड यहाँ पे जो है एनुअल टर्नओवर के केस में डज नॉट एक्सीड 50, यहाँ पे टर्नओवर 10 करोड़ कौन से में, investment in plant and machinery 10 crore, और यहाँ पे 5 की जगह यहाँ पे हो जाएगा 50 करोड़ की अगर एनुअल टर्नओवर है, उससे कम है तो कौन से में आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा वो माइक्रो में और अदरवाइज स्मॉल में, ठीक है ना। अब एग्जाम्पल लेते हैं, अब मान लेते हैं कोई एग्रीमेंट नहीं है, तो एग्रीमेंट नहीं है तो यहाँ पे क्या थे हमारा 15 डेज हो जाएगा, अगर एग्रीमेंट नहीं था तो 15 डेज। तो यहाँ से agree date of invoice, invoice date matter करती है, डेट ऑफ इनवॉइस मैटर नहीं करती, ठीक है। Date of delivery of goods, rendering of services, ये डेट पकड़नी है हमने। GST से थोड़ी देर बाहर आ जाना है, वहाँ पे तो हम इनवॉइस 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 देखते हैं, यहाँ पे हमने delivery of goods, rendering of services की बात करेंगे। तो यहाँ से अब 15 दिन देखेंगे, यहाँ से 15 दिन हमारे आ जाते हैं 16 तारीख को, यहाँ पे पेमेंट इसने करी 25 तारीख को, 15 दिन के बाद पेमेंट करी, लग गया 43 बी एच। लेकिन, लेकिन इसी फाइनेंशियल ईयर में तो पेमेंट हो गई, इसी फाइनेंशियल ईयर पेमेंट में हो गई, तो इसको डिडक्शन भी 23-24 के अंदर मिल जाएगी, ठीक है ना। If paid after the appointed date, deduction allowed deduction, allowed as deduction in the year of payment, here it was paid after the due date, ठीक है, Interest वगैरह लगेगा, but in the same financial year, so the eligibility as a deduction in the same financial year. ये हमें देखनी नहीं डेट, यहाँ से 15 दिन 16 तारीख पेमेंट करी 3/4 को, तो अगले फाइनेंशियल ईयर में आ गई, तो अगले साल ही डिडक्शन मिलेगी, ठीक है ना। इस डेट को देखना नहीं, यहाँ पे 18 से, यहाँ से 18 तारीख से अपना 2/4, यहाँ से पंद्रह दिन, ठीक है, तो दो चार यहाँ पे पेमेंट कर दी इसने पहले ही, बहुत बढ़िया, पहले ही पेमेंट कर दी, तो यहाँ से तो हम एक, यहाँ पे इसको तेईस चौबीस के अंदर ही डिडक्शन मिल जाएगी। अब इसको देखना नहीं, यहाँ से दो चार डेट पड़ गई, इसने दो तारीख को ही पेमेंट करी, तो डिडक्शन जो है यहाँ पे, यहाँ पे डिडक्शन नेक्स्ट ईयर मिलेगी, क्योंकि वहाँ पे क्या लिखा था, बिफोर, यहाँ पे क्या लिखा था, बिफोर वर्ड लिखा था, ऑन और बिफोर नहीं लिखा था। अगर ऑन और बिफोर हो जाता तो ये अलाउड हो जाता, लेकिन क्या लिखा था, बिफोर वर्ड। मैं आपको दोबारा लेके चलता हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे हमें वर्ड्स में कंसाइज करना पड़ेगा, बिफोर द अपॉइंटेड डेट। तो इसलिए यहाँ पे जो है अगर उसने सेम डे भी पेमेंट करी है तो भी अलाउड नहीं होगा, और ये नेक्स्ट ईयर में इसलिए चला गया। एक तारीख को कर देता तो अलाउड कर दिया था ना, एक तारीख को अलाउ कर दिया था ना, अब दो तारीख को जो है अलाउड नहीं होगा। ये हल्की सी बारीकी है जो हमें समझनी होगी। Deduction allowed in the financial year 24-25 are paid uh, on the appointed date. MSME Act says no, no agreement. तो उस केस में क्या है, बिफोर वर्ड यूज करा गया, before the appointment. So if paid on or before this then allowed in deduction this. On और आफ्टर अगर करा है तो दिक्कत है। अगर अब एग्रीमेंट वाली बात कर देते हैं, एग्रीमेंट है तो यहाँ पे एग्रीमेंट है, ये ये मैटर करेगा, ये तो मैटर ही नहीं करेगा, इसको तो हम काट देंगे। लो जी काट दिया, लो जी पूरा का पूरा काट दिया। डेट ऑफ डिलीवरी से पंद्रह दिन, ठीक है, पंद्रह दिन का एग्रीमेंट है, बहुत बढ़िया, पंद्रह दिन के एग्रीमेंट कर रखे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, पंद्रह दिन का एग्रीमेंट करा है तो हम तो पंद्रह दिन लेके चलेंगे। अब यहाँ पे सोलह तारीख का ड्यू था, सोलह को पे कर दिया, ठीक है, ओ सॉरी, यहाँ पे Due date क्या हमारी क्या पड़ती है, सोलह तारीख पे Due date करती है, agreement due date as per agreement. अच्छा, एज पर एग्रीमेंट हमें Due date देखनी है, एज पर एग्रीमेंट हमें तो एज पर MSME एक्ट देखना पड़ेगा ना, ठीक है ना, Due date ऑफ हमें एज पर MSME देखना है, तो यहाँ पे हमारा जो है Due date क्या आ गई, सोलह तारीख आ गई। हमारी पेमेंट डेट क्या है, पच्चीस तारीख है, लेकिन उसी फाइनेंशियल ईयर में फॉल करके इसलिए डिडक्शन मिल जाएगी। यहाँ पे क्या है, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में फॉल कर रही है, इसलिए जो है नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में मिलेगी। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखो Due date क्या पड़ रही है इसकी, due date as per MSME act क्या पड़ रही है, दो चार पड़ रही है, दो को ही पेमेंट कर दी, मिल जाएगी डिडक्शन सेम दिन। अब यहाँ पे डिडक्शन जो है अगले दो दिन बात करिए तो नेक्स्ट ईयर में मिलेगी। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे चार तारीख, चार तारीख इसकी due date as per MSME agreement के हिसाब से और MSME एक्ट के हिसाब से भी वही बन गई, क्योंकि पंद्रह दिन है ना, तो पंद्रह एक्ट के हिसाब से भी यही बन जाएगी ना, सेम बन जाएगी। तो यहाँ पे चार तारीख की बन गई, लेकिन तीन तारीख को पेमेंट कर दी, बहुत अच्छा इंसान है, तो इसने तेईस तारीख को इसको सेम ईयर में डिडक्शन मिल गई। अब आते हैं अगला, चार चार को ही उसने अपनी डिडक्शन एग्रीमेंट के हिसाब से भी वही डेट है, MSME एक्ट के हिसाब से भी वही डेट बन गई, लेकिन इसने क्या करा, एक दिन बाद पेमेंट कर दी। अरे भैया एक दिन पहले कर देता ना, फायदा हो जाता यार। यहाँ पे एक दिन बात कर दी, चौबीस पच्चीस के अंदर फॉल कर गया। अब यहाँ पे पंद्रह दिन की इस आपका वही वाला, ये दूसरा वाला, दूसरा वाला सेलर है ये, दूसरा वाला, इसने कहा भैया हम तो 60 दिन रखेंगे, हम ना मानते, हम नहीं मानते ये सब चीजें, हम तो 60 दिन रखेंगे, 60 दिन, 60 दिन तुम मानते रहो, तुम्हारी Due date 60 दिन के हिसाब से जरूर ये पड़ रही होगी, लेकिन हम तो मानेंगे 45 दिन, तो हम तो मानेंगे 45 दिन, तो 45 दिन के हिसाब से ये बन रही है। तो यहाँ पे इसने क्या करा, 45 दिन के हिसाब से इसने पेमेंट जो है लेट करी, लेकिन सेम फाइनेंशियल ईयर में पड़ गई, इसलिए उसको डिडक्शन मिल गई। यहाँ पे क्या है 45 दिन, लेकिन इसने बाद में पेमेंट करी है तो इसको अगले साल में ही डिडक्शन मिलेगी, अगले साल में डिडक्शन मिलेगी। <clears throat> 60 दिन, 60 दिन को तो हम मानेंगे नहीं, हम तो, हम तो 45 दिन के हिसाब से डेट मानेंगे, तो 45 दिन के हिसाब से डेट ये थी, तो Due date पे पेमेंट कर दी, आपको डिडक्शन दे देंगे। बहुत अच्छे बच्चे हो। यहाँ पे लेट कर दी, 3 दिन लेट कर दी, आपको नेक्स्ट ईयर में डिडक्शन मिलेगी। क्रक्स निकालते हैं इसका, हमने इतने सारे एग्जाम्पल करे, परमुटेशन कॉम्बिनेशन बनाए, इसका क्रक्स निकालते हैं। क्रक्स निकालें तो आपका पूरे फाइनेंशियल ईयर में 1/4/2023 से 15/2/2024 तक के बिल हैं, ठीक है, 24 तक के बिल है। हम एज्यूम करके चल रहे हैं यहाँ पे डेट ऑफ इनवॉइस जो है वही date of rendering of services है, वही date of delivery of goods है, ठीक है ना, यही मान के चल रहे हैं। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इफ इनवॉइस बिटवीन, अ, 1/4/2023 से 15 फरवरी 2024 है, वर पेड बिफोर, अगर उस पीरियड में ही पे कर दिया तो उसी साल में ही डिडक्शन मिल जाएगी, ठीक है। अगर 16/2/2024 से 31/3/2024 तक के इनवॉइस है, ठीक है, उस केस में क्या है, उस केस में आपने देखना है कि 45 दिन के अंदर पेमेंट हो गई, एग्रीमेंट वाले बात करके चल रहे हैं, एज्यूम कर रहे हैं कि रिटर्न एग्रीमेंट है, ठीक है, अगर नहीं होता तो 15 दिन, ठीक है। अब यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि अगला 45 दिन देखने पड़ेंगे ना, ठीक है, देन अलाउ एट डिडक्शन, अगर 45 दिन के अंदर कर दी तो सेम ईयर में डिडक्शन दे देंगे आपको, 23-24 में कर देंगे, नहीं तो अगर, अगर यहाँ पे लेट करा 45 दिन के बाद करी, 46 डे भी करी तो भी डिडक्शन नहीं मिलेगी, 45 डे पे भी कर दी तो भी मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये फर्क है। If not paid within the due date then allowed as expense in the year of payment only, ठीक है। ये बंदा कहता है 31 तुम लगाते रहो 45, मैं तो आराम से पेमेंट करूँगा, मैं करूँगा 70 दिन में पेमेंट, तो कोई दिक्कत नहीं, आप 70 दिन में करो, 70 दिन में करो तो उस साल में उसी फाइनेंशियल ईयर में आपको डिडक्शन मिल जाएगी। If purchase invoice dated this, मान लेते हैं पेड इन जून, ठीक है ना, मार्च का उसने अप्रैल मई जून 3 महीने बाद करा, कोई दिक्कत नहीं है, तो आपको 24-25 में मिलेगी। ब्याज ब्याज तो जो देना है वो तो देना ही है, वो तो पहले ऐसे ही था MSME एक्ट में, three time of the interest, three time, uh, interest of the, uh, Three time of the RBI interest rate, ठीक है ना। अब इसको जो है हम ओवरऑल अगर समझे तो किस तरीके से इसकी एप्लीकेबिलिटी है सेक्शन 43 बी एच की, ये समझते हैं। तो हमें सेलर देखना है, हमारे लिए यहाँ पे वर्ड क्या लिखा हुआ है, एसएससी लिखा हुआ है। लॉ में वर्ड क्या लिखा हुआ है, सेक्शन 43 बी एच के अंदर लिखा हुआ है any sum payable by the assessee to MSM to micro and small, ठीक है। तो हमें एस, एसएससी के ऊपर जो है कंप्लायंस देखना है। तो एसएससी यहाँ पे क्या होगा, सेलर होगा, ठीक है। अब ये देखते हैं कि जो इस, जिससे इसने बाय करा है, जिसने इससे बाय करा है वो क्या है, वो रजिस्टर्ड है MSME में। अगर वो रजिस्टर्ड नहीं है MSME में तो, तो 43 बी एच की बात नहीं रही। मान लेते हैं वो बंदा सामने वाला रजिस्टर्ड है, लेकिन सामने वाला जो रजिस्टर्ड है ना वो बंदा ट्रेडर है, सामने वाला बंदा ट्रेडर है। हम क्योंकि SSC any sum payable by the assessee to micro और स्मॉल, ठीक है ना, वहाँ पे किसको एक्सक्लूड कर रहा था वो, ट्रेडर को। ट्रेडर को जो है MSME में उसने एक्सक्लूड कर दिया है। तो यहाँ पे हम ट्रेडर को जो है यहाँ पे अगर ट्रेडर का केस होगा तो 43 बी एच भी नहीं लगेगा। इसको अभी हम डिटेल में नीचे देखेंगे, इसके रिगार्डिंग हमने पूरा जो है जो ऑफिस मेमोरेंडम है उसको डाला हुआ है, अभी हम उसको उस पर भी आएँगे, ठीक है। अगर यहाँ पे है अगर कुछ कंफ्यूजन है अभी आपकी क्लैरिटी यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। ट्रेडर को किस क्यों हम नॉट एप्लीकेबल कह रहे हैं। अब बात आते हैं कि मैन्युफैक्चरर है, सर्विस प्रोवाइडर है, ठीक है। तो हमें देखेंगे भैया मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, सर्विस प्रोवाइडर है, ठीक है, लेकिन क्या वो माइक्रो स्मॉल है जो हमने ऊपर लिमिट्स पढ़ी थी, क्या वो उसी लिमिट्स में है, माइक्रो वाली लिमिट में है, स्मॉल वाली लिमिट में है, तो ही, क्योंकि लिखा है any sum payable by assessee to micro and small, तो वो जाके एप्लीकेबल होगा। और मीडियम है, अगर मीडियम है तो 43 बी एच एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है ना। इसकी लिमिट वैसे आपकी अराउंड बनती है, आ, आ, अपना 50 करोड़ की इन्वेस्टमेंट बनती है, डज नॉट एक्सीड 50 करोड़ और एनुअल टर्नओवर 250 करोड़, तो वो मीडियम की कैटेगरी में आता है, ठीक है ना। ये मैंने मोटा मोटा बता दिया। यहाँ पे जो एप्लीकेबिलिटी है मीडियम कवर यहाँ पे नहीं होता, इसलिए मैंने इस स्लाइड में वो चीज नहीं डाली हुई। यहाँ पे क्रक्स क्या निकल के आया, अगर क्रक्स की बात करें, यहाँ पे applicable to all amount payable on manufacturing of goods या फिर rendering of services, applicable for all amount payable to micro और स्मॉल के केस में, एंटरप्राइज ओनली, ठीक है ना। मीडियम यहाँ पे cover, medium will not cover, ठीक है ना, मीडियम कवर नहीं होगा। Applicable to manufacturer service provider only, not on trader. उसके लिए क्या है, देखो यहाँ पे क्या था ना, बहुत सारी कंफ्यूजन क्रिएट हुई, क्योंकि ना कुछ दो जो है ऑफिस मेमोरेंडम इशू करे गए, 2 जुलाई 2021 को एक ऑफिस मेमोरेंडम इशू करा गया ट्रेडर के रिगार्डिंग, फिर एक फर्दर 1 सितंबर 2021 को जो है एक ऑफिस मेमोरेंडम इशू करा गया ट्रेडर के रिगार्डिंग, क्लैरि-, इसको क्ला-, वो क्लैरिटी करते हुए। तो आइए मैं हम दोनों एक बार देख लेते हैं ये ऑफिस मेमोरेंडम बेसिकली कह क्या रहे हैं, ठीक है ना। तो ये ऑफिस मेमोरेंडम कहना क्या चाह रहे हैं इसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये ऑफिस मेमोरेंडम अगर हम पहले तो ये वाला देखते हैं, कौन सा वाला, पहले हम देखेंगे जुलाई वाला, जुलाई वाला देखते हैं, ठीक है। जुलाई वाला ऑफिस मेमोरेंडम क्या बात करता है, जुलाई वाला कहता है जी ये 2 जुलाई 2021 वाला एक्टिविटी और NIC, um, under MSME act Udyam registration addition to retail and wholesale trade regarding, ठीक है। तो यहाँ पे इसने कहा कि मिनिस्ट्री और dated this subject to activity not covered under MSME registration, ठीक है ना, ये एक्टिविटी ये कवर नहीं हो रहे, दिस फर्दर वैलिडेटेड, uh, चेंजेस और मेडर। यहाँ पे अब मेन बात पे आते हैं, मुद्दे पे आते हैं, पॉइंट नंबर टू। पॉइंट नंबर टू कहता है government has received various representation in it and it it is decided to include. Government के पास बहुत सारी Representations आ रही है, ठीक है, और क्या कह रहे हैं कि भैया इंक्लूड करो आप ट्रेडर के, रिटेल ट्रेडर और होलसेल ट्रेडर को इंक्लूड करो MSME के अंदर। तो इस Representations के हिसाब से इन्होंने ऑफिस मेमोरेंडम इशू करा और लिख दिया they are allowed to registration under Udyam registration portal, ठीक है ना। ट्रेडर को कह दिया आप रजिस्ट्रेशन आपके लिए अलाउ कर रहे हैं, आपको रजिस्ट्रेशन आपकी अलाउ कर रहे हैं, ध्यान देना, रजिस्ट्रेशन को अलाउ कर दिया। हाउएवर, यहाँ पे लगा दिया हाउएवर, हाउएवर मतलब एक तरीके से हम क्या पढ़ते हैं इसको, proviso. Proviso benefit to retail and wholesale trader MSME are to be restricted to private sector lending only. आप रजिस्ट्रेशन करवा लो, लेकिन जो बेनिफिट हमें देना है वो हम सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग वाले ट्रेडर को ही देंगे। अब ये प्राइवेट प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग क्या है, यहाँ पे देखो इन्होंने कह दिया ठीक है आप एनआईसी कोड 45, 46, 47 के हिसाब से रजिस्ट्रेशन करा लेना। 45 में क्या है, होलसेल और रिटेल ट्रेडर कौन से हैं, जो retail, uh, trade and mobile, uh, repair of motor vehicle और मोटरसाइकिल वाले आ गए। मोटर व्हीकल और मोटरसाइकिल वाले रिटेल ट्रेडर जो है वो 45 कोड एनआईसी सेलेक्ट कर लेना और अपने आप को रजिस्टर कर लेना, हमारे को कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसके अलावा है, अगर मोटरसाइकिल और रिटेल, अ, मोटर व्हीकल और मोटरसाइकिल के अलावा है तो होलसेल ट्रेडर है तो 46 में कर लेना। और अगर आप मोटरसाइकिल मोटर व्हीकल के आगे, आ, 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 से अलग आपका ट्रेड है और रिटेल ट्रेडर है तो 47 में कर लेना, ठीक है ना, कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, रजिस्ट्रेशन कर लेना। लेकिन बेनिफिट, बेनिफिट सिर्फ हम किसको देंगे, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग को देंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे देखो समझने वाली बात है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग क्या होगा, प्राइवेट, अ, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए ना, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए कुछ कैटेगरी आरबीआई ने नोटिफाई करी है। प्रायोरिटी जिसका काम है लेंडिंग, पेमेंट देना और, अ, लोन्स वगैरह करना, जिसका ये काम है उनके लिए, जैसे अगर वो, वो भी प्रायोरिटी बेसिस पे, तो किस एट एक्टिविटी को जो है उन्होंने प्रायोरिटी पे रखा, एग्रीकल्चर को प्रायोरिटी पे रखा, micro and small medium enterprises को प्रायोरिटी पे रखा। अगर कोई इनको लेंडिंग करता है, एक्सपोर्ट क्रेडिट के लिए लेंडिंग करता है, education, housing, social infrastructure, renewable energy, others, तो इनको क्या रखा, प्रायोरिटी सेक्टर पे रखा। अगर इन पर्पस के लिए अगर प्रायोरिटी, अ, जो है लेंडिंग हो रही है तो, तो ही जो है वहां पे जो है बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज और चीजों के लिए बेनिफिट यहाँ पे नहीं दिया।
फिर कहीं ना कहीं कंफ्यूजन, इसके लिए फिर दो महीने बाद एक और इन्होंने ऑफिस मेमोरेंडम इशू करा one oblique two thousand twenty one. यहाँ पे क्या benefit of the provision of the delayed payment as per MSME. तो यहाँ पे MSME का जो मेनली था ना, किस लिए था कि डिलेड पेमेंट। जैसे पहले था कि भैया अगर आपने 45 दिन से लेट करा ना, आपको जो है तीन गुना चक्रवृद्धि ब्याज लगेगा, तीन गुना चक्रवृद्धि ब्याज लगेगा, तो आप तो टाइम से कर देना, ठीक है ना, वो भी कंपाउंडिंग Interest के हिसाब से जो है ब्याज लगेगा वहां पे three time of the RBI specified rate. अगर आरबीआई का रेट मान लो नौ परसेंट है तो आपको सत्ताईस परसेंट रेट लगेगा, वो भी कंपाउंडिंग रेट लगेगा, तो आपकी पेमेंट तो कितनी पहुंच जाएगी। तो लेकिन लोगों ने यहाँ पे भी सीरियसली नहीं लिया, कहते देखी जाएगी, अब जाके सीरियस ले रहे हैं, जाके कोई उसको इनकम टैक्स से कहीं ना कहीं लिंक कर दिया। यहाँ पे क्या हुआ, दो महीने बाद फिर जो है दोबारा से एक ऑफिस मेमोरेंडम इशू करा। यहाँ पे कहा जो अभी पुराना वाला ऑफिस मेमोरेंडम था उसको issue this office memorandum retail and wholesale trader has been included in the MSME allowing them to to register. किसको अलाउ, किस लिए अलाउ किया, रजिस्ट्रेशन के लिए अलाउ किया है। And benefit to the retail and wholesale trade are to be restricted, benefit के लिए नहीं, रजिस्ट्रेशन के लिए अलाउ किया। और बेनिफिट क्या है, तो सिर्फ प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए दिया है। यहाँ पे पूरा फिर अच्छे से भी बता दिया, कहते हैं अब दोबारा ऐसा ना हो फिर एक ऑफिस मेमोरेंडम इशू करना पड़े। यहाँ पे लिख दिया in this context some MSFC has been approached by the trader to get benefit, benefit दे दो, benefit दे दो for the provision of the delayed payment as per MSME Act available to MSE. MSME को जो एक्ट बेनिफिट मिलता है डिलेड पेमेंट का, हमें भी दे दो, हमें भी दे दो। हमने उसने कह दिया भैया हम क्लैरिफाई कर रहे हैं, it has clarified that as mention in the aforesaid पिछले ऑफिस मेमोरेंडम में the benefit to retail and wholesale trade MSME are restricted to priority sector lending only. वो कहते हैं क्या बता दिया, बार बार समझ नहीं आती, यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर लेंडिंग को ही हम बेनिफिट देंगे और किसी को बेनिफिट नहीं दे रहे। और यहाँ पे फिर दोबारा से लिख दिया any other benefit including provision of the delayed payment are excluded. लिख दिया अब साफ साफ, भैया दोबारा मत पूछना, दोबारा ऑफिस मेमोरेंडम फिर इशू मत कराना, इसलिए यहाँ पे जो है साफ साफ लिख दिया। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं ट्रेड ट्रेडर के केस में जो है इसको, इसलिए हमने यहाँ पे जो है यहाँ पे एक्सक्लूड इसको कर दिया, ठीक है ना। अब आते हैं बात, हम कहाँ पहुंच गए थे यहाँ पे। अब आते हैं टिप्स। टिप्स क्या है भैया, आप करना क्या है, मुद्दे की बात। टिप्स पूरा का पूरा हमने स्ट्रक्चर को समझा, पंद्रह दिन को समझा, पैंतालीस दिन को समझा, कैसे कैसे प्रोविजन में कौन कौन सी चीजें इंसर्ट हुई, बहुत सारी चीजें समझी। टिप्स क्या है, करना क्या है।
अब देखो, अब ये बताओ MSME लेने में बेनिफिट है नहीं है, क्या होगा? ट्रेड ना बड़ा ज्यादा कहीं ना कहीं हिला हुआ है कि भैया करें क्या इसका। आपके पास भी रोज इतनी क्वेरीज आ रही होंगी कि भैया करना क्या है इसका, हमें करें क्या, दिक्कत तो यहाँ है, करना क्या है। तो यहाँ पे इस चीजों को समझना होगा। देखो आपके ऊपर फॉल कर रहा है, आप अपने डेटर के हिसाब से इवेल्युएट कीजिए आपकी रिकवरी किस तरीके से होती है, क्या आपकी डिलेड पेमेंट है। आप अपने सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए कि आपके सप्लायर की पेमेंट टर्म्स क्या है, पेमेंट किस तरीके से हो रही है, क्योंकि हर एक को ना एट लास्ट क्या करना है, हर एक को पेमेंट जब 31/3/2024 की बैलेंस शीट बनेगी ना, उसको लिए, उसके लिए मेन फोकस्ड एरिया है उसके क्रेडिटर्स, उसकी लाइबिलिटी साइड के क्रेडिटर्स। तो वहाँ पे हर एक को देख के चलना पड़ेगा कि क्या उसके किस तरीके से टर्म्स हैं और सारी चीजें देख के चलनी पड़ेंगी। तो यहाँ पे क्या है, काइंडली प्रिंट रजिस्ट्रेशन नंबर, आप अगर माइक्रो और स्मॉल में हैं, यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो है MSME का अपने इनवॉइसेस के अंदर ही डाल दो फॉर क्लैरिटी, ताकि डेटर को पहले ही पता हो और वो टाइमली 15 दिन के अंदर पेमेंट जो है अपना आप कर दे, ठीक है ना। मानता हूँ इतना इजी नहीं रहेगा ये, ठीक है ना। अब हर कोई अपने अपनी इंडस्ट्री के हिसाब से बता रहा है, कोई कह रहा है हमारी इंडस्ट्री में जी 45 दिन का ब्याज, अ, उधार चलता है, कोई कहता है हमारा इतने दिन का ब्याज चलता है, लेकिन जो एक्ट है ना वो सबके ऊपर है, वो इंडस्ट्री वाइज नहीं बना हुआ, वो ओवरऑल बना हुआ है। तो हर एक को ओवरऑल ही समझना पड़ेगा, जो लॉ कह रहा है उसी के हिसाब से ही चलना पड़ेगा। समझते हैं कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री कुछ कह रही है, अदर इंडस्ट्री, हर एक का अपना अपना, अ, जो है, अ, ग्राउंड है, लेकिन हमें कहीं ना कहीं समझना पड़ेगा एक्ट आ चुका है, एनफोर्स हो चुका है, टाइम बहुत कम है, तो हमारे को अकॉर्डिंगली जो है स्टेप लेने पड़ेंगे। Provide MSME declaration to your debtor, ठीक है ना, उनको दे दो भैया ताकि उनको पता हो MSME में आप रजिस्टर्ड हो। और MSME डिक्लेरेशन जो है आप अपना नॉर्मल जो है डिक्लेरेशन आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ, तो इस तरीके से MSME डिक्लेरेशन बना के आप दे सकते हो कि मैं जो है अपना नाम लिख दिया, मैं प्रोप्राइटर हूँ, अ, of this company, do hereby declare, declare कर रहा हूँ कि मैं जो है रजिस्टर्ड हूँ या नॉन अनरजिस्टर्ड हूँ। तो यहाँ पे अपनी फर्म का नाम, पैन नंबर वगैरह, GST number, MSME address वगैरह डाल के अपना साइन सुइन करके जो है उसको दे दो एक कॉपी, ठीक है ना। इस तरीके से जो है ताकि सामने वाली पार्टी को पता तो हो आप रजिस्टर्ड हो कि नहीं हो, ठीक है। अकॉर्डिंगली जो है उसको अपने 31 मार्च तक स्टेप तो लेने हैं ना, करना है ना पहले से क्लियर। अब एवरी मैन्युफैक्चरर या फिर service provider who can opt for MSME under micro, micro की कैटेगरी में आ रहा है, स्मॉल की हमने ऊपर डेफिनेशन में देख लिया, इन्वेस्टमेंट कितनी है, टर्नओवर कितनी है, शुड टेक, ठीक है। ये अपना अपना ओपिनियन है, इन माय ओपिनियन हम तो यही कहते हैं कि हर एक अगर लेंगे, अ, तो उस तरीके से जो है सेफ गार्ड देयर पेमेंट, तो पेमेंट जो है उसकी 15 दिन 45 दिन एज द केस में भी अकॉर्डिंगली जो है सर्कुलेशन जो है घूमेगा।
राइट। अब इसके फायदे नुकसान क्या हैं, फायदे नुकसान क्या हैं? अगर फायदों की बात करें तो as due, as due to the restriction of the timely payment, तो यहाँ पे टाइमली पेमेंट के रिस्ट्रिक्शन है, ठीक है ना, टाइम से पेमेंट आने लगेगी, चेक बाउंसिंग वगैरह के चांसेस कम हो जाएँगे। चेक क्या होता था, पोस्ट डेटेड चेक आते थे, ठीक है ना, यहाँ पे पोस्ट डेटेड चेक आते थे, पोस्ट डेटेड चेक काट के दे दिया थी छह महीने का। अब छह महीने जब आपने चेक लगाया तब उसको ध्यान नहीं है सामने वाली पार्टी को, उसके अकाउंट में बैलेंस नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अकॉर्डिंगली जब पीरियड रिड्यूस होगा तो चेक बाउंसिंग के वो भी कम हो जाएँगे, बैड डेट के चांसेस कम हो जाएँगे। जब टाइम ज्यादा हो जाता है तो बैड डेट के चांसेस बढ़ जाते हैं, हम सब जानते हैं ट्रेड में। तो कहीं ना कहीं अगर टाइम पेमेंट का टाइम ही रिड्यूस हो जाएगा तो ऑब्वियसली जो है बैड डेट के चांसेस भी कम हो जाएँगे। अगर ये चीजें होने लगी तो लिटिगेशन वगैरह भी ऑब्वियसली कम हो जाएँगी। लोगों को नेगोशिएबल नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में जो है अपना के तहत जो है वो अपना लिटिगेशन वगैरह डालते हैं, तो वो सब चीजें जो है कहीं ना कहीं कम हो जाएँगी। It will help trade in the movement of flow of flow fund quickly, ठीक है। ये अपनी अपनी इंटरप्रिटेशन है, हो सकता है आपका अलग हो, तो मेरे को जो लगा मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया, ठीक है ना। इसके अलावा इसके डिसएडवांटेज क्या है, ठीक है, अगर प्लस होता है तो माइनस भी कहीं ना कहीं होता है। तो प्लस माइनस की बात करें तो क्या होगा, देखो it will take more time consuming to evaluate each and every payment record. जैसे हमने ऊपर एग्जांपल लिए उसी के हिसाब से एक एक जो है पेमेंट के आपको आजकल तो सॉफ्टवेयर है, कोई दिक्कत नहीं, एजिंग वगैरह लगा के हम, हम लोग इवेल्युएट कर सकते हैं कि इस, किसकी पेमेंट जो है कितनी आउटस्टैंडिंग है, लेकिन हेल्प मिल जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं जो है ध्यान में रखना वाला, रखना, रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर स्किप हो गया तो कहीं ना कहीं देखो MSME के जो प्रोविजन जो पहले से चलते हुए आ रहे थे फोर्टी Interest वगैरह के, वो काफी ज्यादा हार्श है और वो फिर अलाउड भी नहीं होता, Interest वगैरह जो है वो अलाउड भी नहीं करते, है ना। तो इस तरीके से और क्या है, साथ साथ वर्कलोड जो है business, चाहे वो business एंटिटी की बात करें चाहे प्रोफेशनल्स की बात करें, हम लोग एज अ प्रोफेशनल हम सबके लिए भी कहीं ना कहीं जो है काम जो है उस तरीके से वर्कलोड जो है बढ़ जाएगा, ठीक है ना। अब बात करते हैं 43B आया, 43B का नया क्लॉज इंसर्ट हुआ एच। अब बंदा कहता है यार भाड़ में जाए ये, मैं तो भैया 44 एडी में ही फाइल करता था प्रिजम्पटिव में, उसी में डालूँगा, चार फिगर डालनी होती हैं, debtor creditor cash in and inventory, वो शो करूँगा और अपना जयराम जी की। तो भैया अब होना क्या है, अगर हम इन दो सेक्शंस को साथ साथ करते हैं, सेक्शन 43 बी विज विज टू सेक्शन 44 एडी, तो हमारा क्या कंक्लूजन निकलता है, इसको बड़ा ध्यान से समझना पड़ेगा। क्वेश्चन अराइज होता है वेदर न्यूली इंसर्टेड जो क्लॉज एच इंसर्ट हुआ है सेक्शन 43 बी में, क्या वो एप्लीकेबल होगा जिसने प्रिजम्पटिव इनकम सेक्शन 44 डी में ऑप्ट कर ली।
क्या उनके ऊपर एप्लीकेबल होगा? अब मान लो 44 डी में कोई बंदा अपना बारह परसेंट जो है वो दिखा रहा है, अपना बारह परसेंट प्रिजम्पटिव इनकम दिखा रहा है, ठीक है, बारह परसेंट उसने प्रिजम्पटिव इनकम दिखाई। अब उसके क्रेडिटर साइड को देखिए तो क्रेडिटर साइड में ऐसे MSME हैं, माइक्रो ऐसे माइक्रो स्मॉल हैं जिसको उसने पेमेंट जो है टाइमली नहीं करी, तो क्या वो उसकी इनकम में एड बैक होंगे? क्वेश्चन ये है। वो फाइल कर रहा है 44 ए डी के अंदर, और क्या 44 बी के हिसाब से क्या वो भी उसके इनकम में एड बैक होंगे? क्वेश्चन ये है। तो <coughs> इसके लिए सॉरी इसके लिए हमें ध्यान में रखना पड़ेगा ये दो सेक्शन कहते क्या हैं। ये दो सेक्शन की स्टार्टिंग अगर कहें तो कहते हैं notwithstanding anything contain in any other provision in this act, any other provision in this act. 44 B कहता है भैया बाहर में जाए तुम्हारा इनकम टैक्स एक्ट के सारे प्रोविजन। 43 बी सर्वश्रेष्ठ, ठीक है, उसने अपने आप को सर्वश्रेष्ठ कह दिया, लेकिन 44 डी क्या कहता है, notwithstanding anything contain contrary to section 28 से लेकर 43 सी। वो कहता है notwithstanding anything contain contrary, कुछ भी अगर कॉन्ट्रेरी कंटेन हुआ 28 से लेकर 43 सी में तो मैं प्रिवेल करूंगा। अब 43 सी से पहले ही 43 बी आता है, तो यहां पे आप देखोगे कि दो सेक्शन, दो सेक्शन बड़े आपस में जो है कहीं ना कहीं टकराव हो रही है। समझना जरूरी है कि यार 44 ए डी वाले के ऊपर क्या होगा, एप्लीकेबल होगा कि एप्लीकेबल नहीं होगा। तो as in the above two section having overriding effect, दोनों का ओवरराइडिंग इफेक्ट है, दोनों ही नॉटविदस्टैंडिंग कह रहे हैं क्योंकि कंटेनिंग नॉटविदस्टैंडिंग प्रोविजन, जहां पे 43 बी क्या है, ओवरराइड कह रहा है, एंटायर एक्ट को ही ओवरराइड कर रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे कह रहा है any containing any other, any other provision under this act, पूरे एक्ट को ओवरराइड कर रहा है। और 44 एडी कहता है वो ओवरराइड करता है सेक्शन 23, 28 से 20, uh, 28 से लेकर 43 सी, जिसके बीच में ही 43 बी भी तो आएगा, which include 43 B also and 43 B overrides the entire act. तो ये देखो कहीं ना कहीं कैसे किस तरीके से यहाँ पे दिक्कत है। And therefore in our opinion, देखो इसमें मैं ये नहीं कहूंगा आप कहोगे कि ओवरराइड करेगा, कोई कहेगा ओवरराइड नहीं करेगा, ठीक है ना, इसमें हमारा अपना ओपिनियन है, हो सकता है डिफर हो, ठीक है। यहाँ पे हमारे हिसाब से हमें लगता है 43 बी में also applicable in opting 44 AD, लेकिन, लेकिन इसमें मैं एक चीज और आपको बताऊं, अब जो न्यू फॉर्म्स आए हैं, न्यू फॉर्म्स असेसमेंट ईयर 24-25 के आ चुके हैं, ठीक है ना, असेसमेंट ईयर 24-25 के न्यू फॉर्म्स आ चुके हैं। इसके लिए इसमें क्या-क्या चेंजेस हुए हैं वो भी हमने जो है वीडियो जो है अपना उसमें डाल दी है कि नए फॉर्म्स असेसमेंट ईयर 24-25 के जो आए हैं उसमें क्या-क्या बदलाव हैं, उसके लिए अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज रेफर कीजिए। अब फॉर्म्स आ चुके हैं, तैयारी कीजिए, उसमें काफी सारी चीजें जो है नई ऐड कर दी हैं। 24-25 के जो असेसमेंट ईयर के आईटीआर फॉर्म है उसमें नई नई चीजें ऐड हो गई हैं, तो देखिए उसमें भी। और उसमें उस फॉर्म में MSME के जो हम सारी चर्चा कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग भी दो बातें ऐड हो गई हैं, उसके लिए भी दो बातें ऐड हो गई हैं उस आईटीआर फॉर्म में। MSME के भी दो, दो चीजें ऐड कर दी हैं आईटीआर फॉर्म में। आईटीआर 5 और 6 की बात करें तो वहाँ पे नए टेबल इंसर्ट कर दिए हैं, वहाँ पे नए टेबल इंसर्ट कर दिए हैं। पहला टेबल पता है क्या कह रहा है? वेदर यू आर MSME पूछता है, MSME हो हो नहीं हो, हो तो भैया अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दे दो, तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दे दो। एज अ एसएससी पूछ रहा है, एसएससी पूछ रहा है आप क्या MSME हो, हो तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दे दो। फिर अगर आप आईटीआर 3, आईटीआर 5, आईटीआर 6 की बात करेंगे, वहाँ पे एक नया टेबल ही डाल दिया, वहाँ पे एक टेबल ही घुसेड़ दिया, पार्ट ए जो अपना अदर Information होता है उसके अंदर एक टेबल ही इंसर्ट कर दिया पूरा। कहते हैं उस टेबल के क्लॉट इलेवन एच, उसमें देखेंगे आप नंबर है इलेवन एच, उसमें क्या लिख दिया, any sum payable by the SSC to micro and small beyond the time limit specified in section 15 of the MSME। ये देखो पूरी की पूरी अभी लाइन कहीं देखी है ना, कहीं देखी है ना, सबसे स्टार्टिंग में देखी है, सबसे स्टार्टिंग में देखी है, सबसे स्टार्टिंग में देखी है, जहाँ पे ये बात करता है any sum payable by the SSC to micro small enterprise beyond the time limit. तो यहाँ पे उसने आईटीआर में भी वही डाल दिया। इसने पूछ लिया कि क्या आपके क्या आउटस्टैंडिंग है बता दो, क्या आपका कोई अमाउंट ऐसा है जो आपने माइक्रो और स्मॉल को देना था बियॉन्ड द टाइम, और अगर आपने यहाँ पे अमाउंट डाला, आपने यहाँ पे अमाउंट डाला और आपने अपने कंप्यूटेशन ऑफ इनकम में वो अमाउंट जोड़ा ही नहीं, तो कहेगा भैया आप तो वहाँ पे डिक्लेयर भी कर रहे हो, आपका आउटस्टैंडिंग है जो कि टाइम लिमिट पंद्रह, सेक्शन 15 ऑफ MSME के इस, इस से टाइम लिमिट से बियॉन्ड जा रहा है, तो वो तो आपका फोर्टी थ्री बी एच के हिसाब से वो ऐड होना चाहिए था आपकी कंप्यूटेशन ऑफ इनकम में। तो वो भैया वहाँ से जितना आपने यहाँ पे इनकम डाला, आपने क्रेडिटर में से आपने क्रेडिटर दिखाए सपोज 7 लाख, और 7 लाख में से 5 लाख आपके जो है माइक्रो और स्मॉल के निकले, माइक्रो और स्मॉल के निकले, और जिसका टाइम लिमिट जो है निकल चुका है सेक्शन 15 के हिसाब से और पेमेंट नहीं है, तो वो 5 लाख जो है आपके इनकम में एड बैक कर देगा। ठीक है ना, फॉर्म भी साथ साथ चल रहा है, सेक्शन तो आ ही रहा है, फॉर्म्स भी साथ साथ अपडेट हो रहे हैं, तो भाई साहब सारी चीजें जो है देख के चलनी पड़ेंगी, इतना आसान नहीं है इस चीज को, हमें पूरा का पूरा प्रॉपरली इसको समझना पड़ेगा, ऐसा ना हो दिक्कत आ जाए।
ठीक है ना, इसलिए इसको एक डिटेल्ड वीडियो के तहत जो है पूरा का पूरा समराइज करने की कोशिश करी है। तो इसलिए हमें सारी चीजों के लिए प्रिपेयर होना है। कुछ ही जो है हमारे पास टाइम पीरियड रह गया, एक डेढ़ महीना अपने पास रह गया है, तो डेडिकेटेडली लगना होगा। सारे एग्जाम्पल कवर कर दिए, फिर भी कोई डाउट है तो आप मेल कर सकते हैं Tax Gupshup at the rate Gmail dot com पर जो है आप अपनी क्वेरी जो है मेल कर सकते हैं, राइट। तो इसी के साथ आज के डिस्कशन को क्लोज करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल then bye bye, जय हिंद, जय भारत।